Hello guys, welcome back to my channel. सामने है Hyundai Aura का facelift वेरिएंट। 2023 में आपको Hyundai Aura में क्या नए चेंज मिलने वाले हैं, आज इस वीडियो में डिटेल में रिव्यू करेंगे। बात करें सबसे पहले गाड़ी के फ्रंट लुक की, आपको सामने से काफ़ी बड़े चेंज मिलने वाले हैं। ये देखिए, कुछ इस प्रकार का लुक आपको गाड़ी के फ्रंट में मिलने वाले हैं। आप देख ही सकते हैं गाड़ी का फ्रंट लुक डेफिनेटली काफ़ी प्यारा लग रहा है। हालांकि डायमेंशन में कोई भी चेंज आपको नहीं मिलेगा, बट जो इसकी ग्रिल है इसमें आपको काफ़ी मैसिव चेंज मिलने वाला है। जो ग्रिल है ये आपको पूरी वाइडर मिलती है, वहीं यहाँ पे आपको ग्लोसी ब्लैक फिनिश में ग्रिल मिल जाती है। सामने आपको एलईडी डीआरएल मिलेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। इस ग्रिल की वजह से गाड़ी का फ्रंट लुक काफ़ी वाइडर सा फील होता है, लेकिन डायमेंशन में कोई भी चेंज आपको नहीं देखने को मिलेगा। अभी प्राइस नहीं आए हैं, जब प्राइस आएंगे मैं आपको बता दूंगा, लेकिन आप चेक करो गाड़ी का फ्रंट लुक बहुत ही ज़्यादा शानदार लग रहा है। वहीं बात करें गाड़ी के लोगों के बारे में, तो जो पहले लोगो आता था ये आपको मिलता था किसमें, क्रोम फिनिश में, लेकिन अब जो लोगो है ये मिलता है आपको सिल्वर फिनिश में। जो गाड़ी के हेडलैम्प्स है ये आपको हेलोजन फॉर्म में मिलते हैं, कोई भी यहाँ पे प्रोजेक्टर वगैरह गाड़ी में आपको नहीं मिलने वाला। ये है ओवरऑल गाड़ी का फ्रंट लुक, सामने से गाड़ी काफ़ी अच्छी लग रही है। वहीं बात करें गाड़ी के साइड लुक के बारे में, तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है गाड़ी के साइड से। हालांकि साइड से में आपको कोई भी चेंज नहीं मिलने वाला। वहीं बात कर लेते हैं गाड़ी के टायर सेक्शन के बारे में, तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है गाड़ी के टायर सेक्शन का। और यहाँ पे आपको 15 इंच का टायर मिल जाता है, जिसका प्रोफाइल साइज है one seventy five sixty R पंद्रह। ड्यूल टोन में डायमंड कट एलॉयज मिल जाते हैं जो कि दिखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। वहीं यहाँ पे Hyundai का लोगो मिल जाता है जो कि आपको ब्लू शेड में मिलता है। आगे डिस्क ब्रेक है, रियर में आपको ड्रम ब्रेक कंपनी ऑफर करती है। ओआरवीएम के बारे में बात करें तो यहाँ पे बॉडी कलर्ड ओआरवीएम मिल जाता है, इंडिकेटर आपको इसके ऊपर मिलता है, फोल्डेबल एडजस्टेबल दोनों फंक्शन के साथ आता है। डोर हैंडल यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश में मिलने वाले हैं, वहीं इसके ऊपर आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी कंपनी ऑफर करती है। बी पिलर ब्लैकआउट मिलता है, सी पिलर जो है आपको ये भी ब्लैकआउट ही मिलता है। और बात करें गाड़ी के रियर लुक के बारे में, तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है रियर से। रियर से भी गाड़ी भाई कमाल की लगती है। वहीं बात करें चेंज की ना, तो यहाँ पे चेंज कुछ भी नहीं मिलेगा रियर में, बस आगे की ग्रिल में ही आपको चेंज मिलता है। बात कर लेते हैं फीचर्स के बारे में, तो रूफ के ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, डिफोगर यहाँ पे मिलता है। वहीं पीछे आपको ओरा की बैजिंग मिल जाती है, Hyundai का लोगो मिल जाता है, 2 पॉइंट्स मिलते हैं पार्किंग सेंसर के। वहीं आपको रियर में रियर कैमरे की प्लेसमेंट भी मिल जाती है, ये आपको मिलती है यहाँ पे, ठीक है। तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है रियर से। अगर बात करें गाड़ी की टेल लैम्प्स का, तो यहाँ पे एलईडी में टेल लैम्प्स मिल जाते हैं। जो ये टेल लैम्प्स है ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। वहीं गाड़ी के रियर लुक को चार चांद लगा देते हैं। स्पॉइलर मिल जाता है कुछ इस प्रकार से, वहीं इसके ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिलता है। अब चेक कर लेते हैं गाड़ी का बूट स्पेस। बूट स्पेस में जाने से पहले बात करेंगे गाड़ी की चाबी के बारे में। चाबी कहाँ है भाई? ये गाड़ी की चाबी है, इसको करते हैं बंद।
तो ये है गाड़ी की चाबी, यहाँ पे आपको रिमोट की मिल जाती है, लॉक अनलॉक का बटन है, वहीं बूट को अनलॉक करने का बटन यहाँ पे मिलता है। जो बूट है वो अनलॉक होता है, लेकिन ओपन आपको अपने हाथ से ही करना पड़ेगा। बूट स्पेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको काफ़ी डीप, काफ़ी बड़ा बूट स्पेस मिलता है, जो कि आपको 402 लीटर का है। वहीं जो ट्रिम है इसके ऊपर आपको इंसुलेशन नहीं मिलता, होना चाहिए था, लेकिन ये आपको ऐसा ही ओपन मिलेगा। बात करें स्पेयर व्हील के बारे में तो यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील मिलेगा, अगेन फुल साइज का है स्टील रिम के साथ। बूट में आपको बूट लैंप मिल जाता है जो कि आपको ऊपर मिलता है। तो ये कहानी हो गई बूट स्पेस के बारे में। यहाँ पे कोई भी चेंज आपको नहीं मिलने वाला और डायमेंशन में बेसिकली कोई भी चेंज नहीं किया है कंपनी ने, बट हाँ लुक्स में, इंटीरियर में हल्का फुल्का चेंज आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं इंटीरियर के बारे में, तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है इंटीरियर से। ये देखिए जो वेरिएंट आप सामने देख रहे हैं ये है इसका एस एक्स वेरिएंट। तो यहाँ पे आपको ड्यूल टोन में इंटीरियर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है, बेज और ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिलता है। और डोर ट्रिम की बात करें तो यहाँ पे ड्यूल टोन में डोर ट्रिम मिल जाती है। डोर ट्रिम के ऊपर आपको ऑल फोर पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, स्पीकर की प्लेसमेंट है, वहीं यहाँ पे ओआरवीएम एडजस्टमेंट का बटन मिलता है। स्पीकर की बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको चार स्पीकर मिलते हैं। सीट की बात कर लेते हैं तो जो सीट का टेक्सचर है इसमें आपको काफ़ी बड़ा चेंज मिलने वाला है, लेकिन सीट का जो कंफर्ट है, सीट की जो कुशनिंग है, ये बहुत ही ज़्यादा प्यारी मिलती है। सीट में आपको हाइट एडजस्टमेंट भी मिल जाता है, वहीं साइड में आपको लेदरेट फिनिश मिल जाती है। डैशबोर्ड के बारे में बात करें तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है डैशबोर्ड का। सीट पीछे करता हूँ, हो जा। ये देखिए तो कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड मिल जाता है। बेसिकली इस साइड में आपको तीन शेड मिलती है, ऊपर ब्लैक फिनिश है, नीचे आपको ब्राउन फिनिश मिल जाती है एंड इसके नीचे आपको बेज फिनिश मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। वहीं इंटीरियर को बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक देता है ये वाला फिनिश। स्टीयरिंग की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको राउंड शेप में स्टीयरिंग मिल जाती है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं, वॉइस कमांड के फीचर यहाँ पे मिलते हैं, वहीं यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर भी मिलने वाले हैं। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको टिल्ट और ओके, तो यहाँ पे आपको टिल्ट एडजस्टमेंट ही मिलता है, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं मिलता। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर मिल जाते हैं, वहीं हेडलैम्प को लेवल करने का बटन है, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, कुछ इस प्रकार से एसी वेंट मिलता है। अब करते हैं गाड़ी का इग्निशन स्टार्ट। ये देखिए, बात करें गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में तो यहाँ पे फुली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है, स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर दोनों मिलते हैं, बीच में एमआईडी मिलती है जिसमें आप काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हो इस बटन के हेल्प से। Fuel economy, mileage, trip trip भी, वहीं यहाँ पे आपको टीपीएमएस जैसे फीचर भी कंपनी ऑफर कर रही है। बेसिकली काफ़ी सिंपल है लेकिन काफ़ी अच्छा लग रहा है। बात करें गाड़ी के सेंट्रल कंसोल के बारे में तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है गाड़ी के सेंट्रल कंसोल में। यहाँ पे आपको पूरा ग्लोसी ब्लैक फिनिश मिलता है, सामने एट इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कार प्ले के साथ। यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार के बटन मिल जाते हैं, कुछ इस प्रकार का एसी वेंट मिलता है, मैनुअल एसी मिलता है। भाई ऑटोमेटिक एसी होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे जो है आपको एसी मैनुअल ही मिलता है। नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का power socket, USB port and type A port मिलता है। बेसिकली काफ़ी बड़ा साइज का ग्लो बॉक्स मिल जाता है, मैनुअल आईआरवीएम मिलता है, इस साइड में आपको सिंपल ही मिलता है। को पैसेंजर साइड में बेसिकली आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है, यहाँ पे आपको लैंप मिलता है। ठीक है, बात करें गाड़ी के Transmission के बारे में तो ये कार आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ मिलती है। टू का होल्डर यहाँ पे मिल जाता है, कोई भी आर्मरेस्ट यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाला। तो ये कहानी हो गई ओवरऑल इंटीरियर की। बेसिकली काफ़ी शानदार इंटीरियर यहाँ पे आपको मिलने वाला है। इसको करते हैं बंद और अब चलते हैं पीछे वाली सीट पे। तो ये है गाड़ी की रियर सीट। बात कर लेते हैं सीट के बारे में। एज यूजुअल पीछे भी आपको फैब्रिक अपोल से मिल जाती है। सीट की क्वालिटी डेफिनेटली काफ़ी अच्छी लग रही है। वहीं पहली बार सेगमेंट में आपको गाड़ी में चार एयरबैग मिलते हैं, दो आपको आगे मिलते हैं, दो आपको इन सीट में मिलते हैं। यहाँ पे आप बैजिंग देख सकते हैं एयरबैग की। सीट की बात करें, सीट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सीट का रिक्लाइन एंगल बहुत ही ज़्यादा शानदार है। बैठने के बाद आपको काफ़ी बढ़िया सा फील होगा। वहीं पीछे आपको एसी वेंट मिल जाता है, ये देखिए। वहीं आपको नीचे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट मिलता है। सेंटर में आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है विद टू कप होल्डर, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। वहीं आपको पीछे एक लाइट मिल जाती है, आगे भी जो है आपको एक लाइट मिलती है। तो ये कहानी हो गई ओवरऑल इंटीरियर की। डेफिनेटली काफ़ी शानदार इंटीरियर यहाँ पे मिलता है। अगर बात करें सेफ्टी फीचर्स की, तो पहले गाड़ी में आपको सिर्फ दो एयरबैग मिलते थे, लेकिन यहाँ पे आपको चार एयरबैग बेसिकली बेस मॉडल से ही देखने को मिलने वाले हैं। फाइनली चेक करते हैं गाड़ी का इंजन। तो यहाँ पे करते हैं इंजन बे ओपन। यहाँ पे मिल जाता है लीवर इंजन के हुड को ओपन करने के लिए, ये देखिए भाई। और ये है ओवरऑल न्यू Hyundai Aura का इंजन। इसके अंदर आपको 1.2 लीटर का कापा सीरीज का फोर सिलेंडर इंजन बेसिकली देखने को मिल जाता है। बाकी पावर्स की बात करें तो पावर्स डिस्प्ले में आ रही होगी, तो यहाँ पे आपको अच्छी खासी पावर्स मिल जाती है। तो ये था overall review new Hyundai Aura का। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको जो ये नई फीचर आए हैं गाड़ी में, ये कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे किसी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.